फ्रेंड्स, गर्मियों का सीज़न है तो हम सभी नींबू खाते हैं, पर नींबू बहुत खट्टा होता है। अचार में बहुत से लोगों को ये खट्टे नींबू नहीं पसंद आते, तो सिर्फ एक नींबू में ही हम ढेर सारा अचार मिर्च वाला कैसे बनाएं उसका तरीका मैं बताऊंगी। इसके लिए हमें क्या करना है, हरी मिर्च धो के ले लेना है और उसके बाद इसमें हमें एक नींबू लेना है और बाकी हमें क्या लेना है, नींबू के छिलके। जो वेस्ट चीज़ें हैं उससे ही हम इसे का अचार बनाएंगे। इसके लिए आपके पास नींबू जब आप निकालते हैं डेली आपने नींबू पानी बनाने के लिए तो निकाल लीजिए। उसके बाद उसको धीमे धीमे आप पाँच से छः दिन या आठ दस दिन तक सेव करके रखिए। जिस तरह से नींबू रखते हैं सेम इसी तरह से नींबू के छिलकों को भी आप फ्रिज में प्रिजर्व करके रखिए। देखिए ये मैंने सात से आठ दिन के लिए नींबू के छिलके, इनको बहुत पतला पतला हम काट लेंगे और काटने के बाद इसे फिर हम एक बड़े बाउल में डालेंगे। दस से बारह हमारे ये नींबू के छिलके हैं। अगर आप खट्टा ज़्यादा खाना चाहते हैं तो और ज़्यादा नींबू डालिएगा, पर मैं खट्टा बिल्कुल कम पसंद करती हूँ और सोचती हूँ हेल्दी नींबू का अचार बनाऊँ। तो इसमें मैंने मिर्च धुल के काट ली थी और उसे अच्छे से धुल के सुखा के फिर काटा था, फिर उसे फैन में सुखाया। इसके बाद हम हल्दी डालेंगे और जो नमक डालते हैं सेंधा नमक जी, उससे हमारे इस अचार का स्वाद अच्छा तो बनता ही है, साथ ही साथ ये हमारे खाने को पाचन भी देता है। इसलिए हमें सेंधा नमक भी यूज़ करना चाहिए जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है। आप इसमें चाहें तो थोड़ा सा डाल सकते हैं तेल। अगर आप ज़्यादा नींबू यूज़ करेंगे तो तेल भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मुझे कम खट्टा पसंद है तो इसलिए मैंने एक से दो बड़े चम्मच तेल डाल लीजिए आप इसमें। और अगर आप बिना तेल का बनाना चाहते हैं तो इसमें आप तेल अवॉइड करिए और दो से तीन के बजाय चार पांच नींबू डाल लीजिए। फिर हम सब्जी वाले मसाले जो यूज़ करते हैं डेली उससे ही बना रहे हैं बिना अचार मसाले के, और ये अचार बहुत ही टेस्टी होता है और फटाफट बनकर तैयार हो जाता है। तो दो टेबल स्पून हम इसमें ले लिए हैं सब्जी के मसाले और अपने नींबू। नींबू को मैंने काट लिया है और उसके बाद इसके कटोरी में मैंने, जिस कटोरी में पानी ना लगा हो, क्योंकि पानी अगर लगा रहेगा ध्यान रखिए तो ये सड़ जाएंगे। फिर हम इसे बीज को बाहर निकाल लेंगे और बाकी रस डाल दे रहे हैं। इस समय नींबू में बहुत ही ज़्यादा रस आ रहा है और ये हमारे खाने के जायके को भी बढ़ा देगा फटाफट। अगर आपके पास नींबू के छिलके ही सिर्फ हैं और नींबू नहीं है तो आप इसमें एप्पल विनेगर डाल सकते हैं या वाइट विनेगर डाल के भी सेम अचार इसी तरह से बनाया जा सकता है सिर्फ नींबू के छिलकों से। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी डाल दे रहे हैं, वो रोस्टेड चिली फ्लेक्स है जिसमें इसमें हमारा जो इसका स्वाद है वो रोस्टिंग आए, जैसे आपको रोस्टिंग वाला फ्लेवर इसके अंदर आए, इसलिए हम इसके अंदर रोस्टेड चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं। अगर आप चिली फ्लेक्स नहीं डालना चाहते तो मिर्च की मात्रा थोड़ी और बढ़ा दीजिए और थोड़ा सा रेडिश कलर के लिए हम इसमें कश्मीरी मिर्च डालेंगे। वो भी ज़रूरत नहीं है, अगर आप नहीं चाहते डालना तो मत डालिए। इसे डाल के हम फटाफट मिला लेंगे। और देखिए मोर की आवाज़ आ रही है क्योंकि बारिश हुई है, इसलिए मोर की आवाज़ हमारे वीडियो में आपको सुनाई दे रही होगी। इस अचार को आप फटाफट तुरंत भी इंजॉय कर सकते हैं, सिर्फ नींबू को छोड़ दीजिए और मिर्च को तो आप तुरंत ही अपने दाल चावल के साथ या रोटी के साथ परोस सकते हैं। पर ये अचार बिना धूप में ही रखे चार से पाँच दिन में बनकर तैयार हो जाएगा। और इसी नींबू के अचार को हम अभी अपने कांच की जार में रख दे रहे हैं। कांच की जार को अच्छे से धुल लीजिए, उसके बाद धूप में सुखा लीजिए, बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। उसके बाद इसमें आप अपने अचार को डालिए, क्योंकि जिस बर्तन में आप अचार रखते हैं अगर वो क्लीन नहीं होगा तो उसमें बैक्टीरिया पनपेंगे और आपके अचार खराब हो जाएंगे। मैं अपने अचार को कभी धूप नहीं लगाती हूँ, अक्सर सेम इसी तरह से बनाकर अपने किचन रैक में रख देती हूँ और जब चाहते हैं उसे हम एंजॉय कर लेते हैं। और इसी अचार को हम आपको दूसरा फ्लेवर भी देना बताएंगे। पर आप इस अचार को बनाएंगे तो फटाफट चट कर जाएंगे, उसलिए फिर आप नए सिरे से अपने नींबू के छिलके को जमा कीजिए और सेम इसी पैटर्न से अचार बनाकर रख लीजिए अलग से, ताकि वो गले। इस अचार को खाने के बाद आप कभी अपने nimbu ke chilkon को वेस्ट नहीं करना चाहेंगे। और जब आप इसे बनाकर मैच्योर्ड कर लीजिए तो मुझे इसके लिए आप कमेंट कीजिएगा, तो मैं इस रेसिपी में थोड़ा सा अल्टरनेट यानी चेंज लाएंगे, थोड़ा मीठा अचार इसका बनाएंगे और थोड़े अलग फ्लेवर के। नेक्स्ट रेसिपी के साथ हम फिर मिलते हैं। Thank you.